दोपहर की कड़कती धूप में Satya हाथ में फोल्डर लिए लंगड़ाता हुआ चल रहा था। यह दुनिया खाली लग रही थी। सड़क के बगल में घर तो थे, पर उन घरों से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। जिंदगी की कोई निशानी थी तो बस वो कपड़े जो बालकनी से टंगे हुए थे। इस धूप में अपना पसीना पोंछते हुए Satya को दूर कहीं एक सूखे पेड़ के नीचे चाय की टपरी नजर आई। टपरी पे बस Satya और चाय वाला था।
चाय मिलेगी?
जी।
आपका नाम क्या है?
जी रघु।
रघु। कहाँ से हो आप?
जी।
नहीं नहीं, कुछ नहीं।
चाय बनने के इंतजार में Satya की नज़र उस पेड़ के एक पत्ते पर पड़ी। इस पेड़ की टहनियाँ कमज़ोर थीं और लगभग सारे पत्ते झड़ गए थे, लेकिन इसकी सबसे ऊपरी टहनी पर एक पत्ता था जो इस हवा में अपना अस्तित्व बचाने की कोशिशें कर रहा था। यह पेड़ को देखकर Satya अपनी यादों में खो गया। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई।
जब मैं कुछ 10-12 साल का था तब मुझसे और मेरे भैया से घर पर चुपचाप नहीं बैठा जाता। वैसे तो दिन भर हम पूरे घर को अपनी शरारतों से परेशान करते, पर दोपहर को जब माँ सोती हमें घर से निकाल दिया जाता। हमें भी कोई दिक्कत नहीं थी। भैया तो अपनी साइकिल निकालते और मुझे पीछे बिठाकर पूरा गांव घुमाते। दोपहर को तो सब सुनसान होता था। एक दिन घूमते घूमते गांव में एक अमरूद का पेड़ दिखा। अब इतनी साइकिल चलाने के बाद तो किसी को भी भूख लग जाए। भैया को भी भूख लगी तो उन्होंने साइकिल उस पेड़ के नीचे रोकी। वो पेड़ मुझे कोई बड़े शहर की बिल्डिंग से कम ऊंचा नहीं लग रहा था, लेकिन भैया के लिए उसे चढ़ना बाएं हाथ का खेल था। वो फट से पेड़ चढ़ते और हम दोनों के लिए अमरूद तोड़ ले आते। हमने उसी पेड़ की छांव में बैठकर वो अमरूद खाए। फिर ये रोज रोज होने लगा। रोज रोज भैया पेड़ चढ़ते और हम दोनों के लिए अमरूद तोड़ ले आते।
फिर एक दिन भैया को आलस का कीड़ा काट खाया। उन्होंने मुझे पेड़ चढ़ने को कहा। मैंने बहुत समझाने की कोशिश की पर वो चुप ही रहे। उन्होंने मुझे सर से पांव देखा और बोले, कब तक बच्चा रहेगा, इतना बड़ा हो गया है, मर्द बन। मैं 12 साल का था, मर्द तो बन गया था। फिर बिना सोचे समझे मैंने पेड़ चढ़ने की कोशिश की। पता नहीं कैसे, शायद भैया को पेड़ चढ़ता देख मैंने भी चढ़ना सीख लिया। मेरे हाथ मुझे अपने आप ऊपर ले जा रहे थे, मानो जादू हो रहा था। जहां जहां मेरा हाथ जा रहा था वहां वहां से मैं फल तोड़ रहा था। जोश जोश में आधा पेड़ ही खाली कर दिया। 2 हफ्ते तक तो हमें पेड़ चढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ी।
फिर क्या हुआ?
फिर बड़े हो गए।
आज दिन बहुत शांत था। ना कोई चिड़िया चहक रही थी और ना कोई कार सड़क पे जा रही थी। बस उस पंखे के घूमने की आवाज़ आ रही थी। इस पंखे के नीचे Satya के आंखों के सामने उसकी जिंदगी बदल रही थी। वो अब इन पुरानी चूड़ियों की खनखन नहीं सुन सकता था। अब उसे जवाब चाहिए था।
बात तो करते हैं, क्या पता। रुको मैं नीचे रखता हूँ। नौकरी की बात है क्या? मैं दे रहा हूँ ना इंटरव्यू, टाइम दो, कुछ तो निकल ही जाएगा सोनल, चीजें सुधर रही हैं। 2 सूटकेस मैं पकड़ता हूँ। अरे प्रॉब्लम क्या है यार सोनल, बताओ तो। उस टाइम की बात है क्या? बात तो करो, पता तो चले प्रॉब्लम क्या है। ऐसे भागने से क्या मतलब है?
क्या?
मुझे बताओ तो प्रॉब्लम क्या है, हम पहले जैसे रह सकते हैं ना यार।
Satya, तुम्हें जानना है क्या प्रॉब्लम है? कुछ भी पहले जैसा नहीं हो सकता। मैं तंग आ गई हूँ ऐसे आदमी के साथ रह के जिसका कोई फ्यूचर ही नहीं है। यार तुम ना अपनी पुरानी यादों में जिंदा हो। मैंने बहुत ट्राई किया Satya, एडजस्ट करने का, कॉम्प्रोमाइज़ करने का। मैं तुम्हें और गिरता हुआ नहीं देख सकती। क्या तुम्हारे पास खुद का कुछ है क्या? तुम हर महीने अपने भैया और भाभी से पैसे मांगते हो। मैं तुम्हारी माँ बन बन के परेशान हो गई हूँ और नहीं झेल सकती ये। जानना था ना क्या प्रॉब्लम है, अब क्यों नहीं कुछ बोल रहे? जान लिया?
दो मैं पकड़ता हूँ। सुनो, अपना ध्यान रखना।
उस कमज़ोर पेड़ पर बस वो एक ही पत्ता था जो हवा से लड़ रहा था। बाकियों ने दाद दे दी थी। पेड़ के नीचे रघु चाय बनाने में खोया था और Satya हाथ में ग्लास लिए किसी किस्से के बारे में सोच रहा था। ये किस्से थे तो उसी के, पर अब जब वो इनके बारे में सोचता है तो उसे अपनी ही यादें पराई लगती हैं।
मेरे पिताजी 6 महीने में सिर्फ एक बार घर आते, वो भी एक हफ्ते के लिए। तो घर चलाने का पूरा जिम्मा माँ पे होता। इतने काम के बीच उन्हें अपनी ममता दिखाने का मौका नहीं मिल पाता। भैया और मैंने भी हमारी मस्ती से जो बची कुची कसर थी वो पूरी कर ली थी। एक दिन मेरे पांव में चोट लगी। डॉक्टर ने 1 महीने तक बिस्तर पर लेटे रहने को कहा। मैं चल नहीं सकता था, हिल-डुल भी नहीं सकता था। हर काम के लिए मुझे किसी ना किसी की जरूरत पड़ती। शाम को तो भैया घर पर होते, पर सुबह माँ को ध्यान रखना पड़ता। वो मुझे बोर नहीं होने देती। जब मैं जागा होता था तो मुझे कहानियां सुनाती, और जब मैं सोता था तो लोरियां। किसी भी चीज की कमी नहीं महसूस होने दी। खाना भी मेरी पसंद का बनाती थी। उनके लिए मैं उनके चार पांव पे चलने वाला बच्चा बन गया था। उस एक महीने में मैंने उनकी ममता देखी, पर शाम को भैया के सामने वो झिझकती थी उस ममता को दिखाने के लिए। पता नहीं क्यों। वो एक सुनहरा महीना भी खत्म हो गया। मैंने बिस्तर से पांव नीचे रखे और उसके बाद उनका ये चेहरा कम ही दिखा।
कई कोशिशों के बाद Satya को एक कंपनी में इंटरव्यू देने का मौका मिला। Satya को रिसेप्शन की गर्मी से एक ठंडे कमरे में बुलाया गया। कमरे में दो इंटरव्यूअर्स उसका इंतजार कर रहे थे। सूट पहने इंटरव्यूअर्स के सामने Satya के पुराने कपड़ों का रंग फीका लग रहा था।
So, Mr. Satya, why do we need you in our company?
This is a young company and मेरे 12 साल का experience can add value to your company.
और आपके स्ट्रेंथ्स क्या हैं?
I am hard working. मैं कभी लेट नहीं होता। कोई भी काम मैं टाइम पे देता हूँ। मेरे काम में आपको हमेशा हार्ड वर्क और होमवर्क दिखेगा। And with my experience I can tell you that.
Talking about your experience, Mr. Satya, इस पोजीशन के लिए काफ़ी यंग लोग अप्लाई करते हैं। They are young, talented and excited prospects. और जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ,
Sorry,
It's okay.
so let me just get into this straight, okay? आपको आपकी पहली नौकरी से क्यों निकाला गया?
मुझे निकाला नहीं था, I resigned.
Mister Satya, हमें ये सारी बातें पता होती हैं। निकाला गया, रिज़ाइन किया, it's all the same thing. I think you can tell us why.
अगर आप शेयर करने के लिए कंफर्टेबल हैं तो।
Really sorry
It's okay, continue.
ma'am. उस टाइम के दौरान मेरी मदर की डेथ हो गई थी एंड मुझे थोड़ा टाइम चाहिए था। देखते ही देखते मेरे वेकेशन डेज, सिक लीव सब ख़त्म हो गए और मुझे अभी भी और टाइम चाहिए था। उनके पास तो कोई ऑप्शन नहीं था, तो उन्होंने मुझे रिज़ाइन करने बोल दिया और मैंने कर दिया। मैं एक नई ज़िंदगी बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये एनर्जी मैं इस कंपनी में भी ला सकता हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी का नया पड़ाव आपकी कंपनी से शुरू करना चाहता हूँ।
प्लीज़ आप ये बाहर जाकर ले लीजिए।
Sorry ma'am, sorry sir, thank you. अरे रो क्यों रही हो? हेलो, आवाज़ साफ नहीं आ रही क्या? भैया क्या चले गए? कहाँ चले? चल बसे। वो चल बसे।
Satya हवा से लड़ता हुआ रघु की तलाश में उस पेड़ की तरफ चलने लगा। चलते चलते जब वो पेड़ के नीचे पहुंचा तो रघु का नामो निशान नहीं था। टपरी भी आज बंद थी। Satya ने पेड़ को देखा। वो पत्ता जो हवा से लड़ता था वो भी गायब था।
Satya ने अपने हाथों से पेड़ को गले लगाया और फिर उन्हीं कमज़ोर टहनियों को पकड़ते हुए पेड़ चढ़ने की कोशिश करने लगा, पर वो नाकामयाब रहा। उसने फिर से कोशिश की, इस बार और जोर लगाकर, पर वो फिर से सफल नहीं हो पाया। पर आज वो हार नहीं मानने वाला था। उसने फिर से कोशिश करने की ठानी। उसने पेड़ की टहनियों को पकड़ा और अपने शरीर की पूरी जान लगा दी। वो पेड़ चढ़ने लगा। अपने आप को पेड़ चढ़ता देख उसकी हंसी रुक नहीं पाई। वो ऊंचा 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 चढ़ता गया और हंसता गया। जितना ऊंचा वो चढ़ता उसे उतनी ही खुशी मिलती। चढ़ते चढ़ते वो काफ़ी ऊपर पहुंच गया था। उसने सोचा कि वो पेड़ की सबसे ऊपरी टहनी तक पहुंचेगा और जैसे ही उसने अगली टहनी पकड़ी, ज़मीन पर खून ही खून था। वो उस पेड़ के नीचे ही लेटा पड़ा था। उसके हाथ में अभी भी वो टहनी थी। उसी टहनी की तरह वो टूटा हुआ रो रहा था, अकेला।
दोपहर। इस पॉडकास्ट के राइटर और डायरेक्टर है Akhilesh Shetty, sound designer Saraansh Roongta, cast Rahul Dagur, Yash Hanj, Ragini Mathur, Nidhi Chauhan और Armaan Kaul. Poster Designer है Bidisha Nath. सुनते रहिए goonj.